Audio Jungle.
Good evening. Latest update ये है कि जगन्नाथ रथ यात्रा को SUPREME COURT की हरी झंडी मिल गई है। कुछ शर्तों के साथ दी गई है इजाज़त। तो आइए जानते हैं पूरी खबर विस्तार से। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि इसी तरह की LATEST UPDATES आपको लगातार मिलती रहें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पुरी में जगन्नाथ रथ यात्रा को SUPREME COURT ने हरी झंडी दिखा दी है। SUPREME COURT ने कुछ शर्तों के साथ रथ यात्रा की इजाज़त दी है। SUPREME COURT ने कहा, पुरी रथ यात्रा स्वास्थ्य से समझौता किए बिना मंदिर समिति, राज्य और केंद्र सरकार के समन्वय के साथ आयोजित की जाएगी। केंद्र सरकार ने SUPREME COURT में जस्टिस अरुण मिश्रा की अध्यक्षता वाली दो जजों की बेंच के सामने भगवान जगन्नाथ रथ यात्रा पर सोमवार को सुनवाई की गई। केंद्र ने कोर्ट के सामने कहा कि बिना भीड़ के धार्मिक रीति रिवाजों को पूरा करने की अनुमति दी जानी चाहिए और पूरी सावधानी के साथ यात्रा पूरी की जाएगी। और इस तरह से ऑनरेबल SUPREME COURT ने रथ यात्रा की अनुमति शर्तों के साथ दे दी है। आपसे एक बात शेयर करनी थी, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपका आने वाला समय कैसा रहेगा, एस्ट्रोलॉजी ज्योतिष शास्त्र में आपकी रुचि है, आप राशियों के आधार पर राशिफल जानना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल भविष्य दर्शन पर जाकर ये सभी जानकारियाँ प्राप्त कर सकते हैं। चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अब आपको बता दें कि 18 जून को रथ यात्रा पर रोक का आदेश चीफ जस्टिस की तीन जजों की बेंच ने दिया था। इस आदेश में संशोधन की मांग को लेकर दर्जन भर याचिकाएँ SUPREME COURT में दायर हुई थीं, जिन पर सुनवाई करते हुए जस्टिस एस रविंद्र भट्ट के सामने लगी थी, लेकिन बाद में SUPREME COURT में बैठे दो जजों वाली जस्टिस अरुण मिश्रा की बेंच के सामने ये रखा गया और ऑनरेबल SUPREME COURT ने इसकी इजाज़त दे दी है। तो ये थी LATEST UPDATE। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते हुए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Okay, thank you.